12 सितंबर से gayajunction से कितनी ट्रेन चलेगी, इस वीडियो अपडेट में हम आपको बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gayajunction से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ ही अन्य ट्रेनों का जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। भारतीय रेलवे ने 12 सितंबर से 80 नई ट्रेनों का परिचालन शुरू करने की बात कही है, लेकिन इस वीडियो अपडेट में हम जानेंगे गया से चलने वाली और गया होकर चलने वाली सभी ट्रेनों के बारे में। गया से अब वाराणसी, अयोध्या, लखनऊ, अंबाला के लिए सीधी ट्रेन मिलेगी। कहने का मतलब यह हुआ कि 12 सितंबर से अगर आप गया से वाराणसी, अयोध्या, लखनऊ, अंबाला के लिए जाना चाहते हैं तो फिर आपको gayajunction से ही ट्रेनें मिलेंगी। इन सभी ट्रेनों का परिचालन प्रतिदिन स्पेशल एक्सप्रेस ट्रेन के रूप में देखने को मिलेगा। साथ ही gayajunction से अगर आप इंदौर, भोपाल, बीना, कटनी के लिए सफर करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको यहाँ से स्पेशल ट्रेन देखने को मिलेगी। इसके लिए रेलवे ने पूरी तैयारी कर ली है। रविवार से ही gayajunction के रिजर्वेशन काउंटर खुलने लगे हैं और यहां पर टिकट की बुकिंग प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। gayajunction से होकर के धनबाद लुधियाना एक्सप्रेस और हावड़ा इंदौर एक्सप्रेस, जो कि गया से हावड़ा और गया से धनबाद के लिए भी स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय किया गया है। पूर्व मध्य रेलवे ने विभिन्न स्टेशनों के लिए ट्रेनों का परिचालन 12 सितंबर से शुरू हो रहा है और gayajunction से होकर गुजरने वाली धनबाद फिरोजपुर एक्सप्रेस और इंदौर हावड़ा एक्सप्रेस जैसी ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। कुल मिलाकर gayajunction को एक बार फिर से बड़ा तोहफा मिला है और gayajunction के रूट पर विभिन्न ट्रेनों का परिचालन 12 सितंबर से देखने को मिलेगा। तो ये एक बेहद अच्छी खबर है। आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में कई और ट्रेनों के बारे में हम जानेंगे और गया की कितनी ट्रेन उस लिस्ट में चालू होगी यह भी आपको अपडेट करेंगे।